Chanakya I A S academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे republic day parade में चीफ गेस्ट के बारे में। दो हज़ार तेईस में भारत अपना सेवेंटी फोर्थ republic day मना रहा है। इस बार के चीफ गेस्ट इसमें होंगे मिस्र के राष्ट्रपति abdel fattah el-sisi. Covid nineteen की वजह से दो साल बाद कोई चीफ गेस्ट इस समारोह में हिस्सा लेगा, इसलिए ये विशेष है। भारत में republic day पर विदेशी चीफ गेस्ट की पुरानी परंपरा रही है। इसमें दो बार पाकिस्तान के नेता भी शामिल हो चुके हैं। जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के एग्रीकल्चर मिनिस्टर राणा अब्दुल हामिद हमारे मेहमान थे और इसके तीन महीने बाद ही अप्रैल में पाकिस्तान के साथ जंग छिड़ गई थी। अब हम बात करेंगे कि भारत ने मिस्र के राष्ट्रपति को चीफ गेस्ट क्यों बनाया है। चौहत्तर इयर्स के इतिहास में पहली बार जब मिस्र का कोई लीडर भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह में चीफ गेस्ट बनेगा तो ये भारतीय विदेशी कूटनीति के लिहाज से एक बड़ा कदम है। भारत अरब और दक्षिण में अपनी पहुंच बढ़ाना चाहता है, इसलिए भी ये विशेष है। इसके लिए अरब देशों में सबसे ज़्यादा आबादी वाला और दक्षिण में दूसरा सबसे बड़ा इकॉनमी वाला देश मिस्र भारत के नज़रिए से सबसे बेहतर है। इस साल दोनों देशों ने अपने डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप की सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट की है। इसके अलावा मिस्र भारत के सबसे पुराने ट्रेडिंग पार्टनर्स में से एक है। दोनों देशों के बीच साल दो हज़ार बीस और इक्कीस में करीब तैंतीस हज़ार करोड़ का ट्रेड हुआ है। मिस्र उन नौ देशों में भी शामिल है जिन्हें भारत ने अगले साल नई दिल्ली में होने वाली जी ट्वेंटी समिट के लिए बुलाया है। रूस यूक्रेन जंग के बीच भारत मिस्र को गेहूं भी एक्सपोर्ट करता रहा है। इस वजह से दोनों देशों के रिलेशन पहले से ही काफ़ी अच्छे हैं और अब इनके और बेहतर होने की उम्मीद भी है। इसके अलावा सितंबर में डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के मिस्र दौरे के वक्त दोनों देशों के जॉइंट ट्रेनिंग, डिफेंस को प्रोडक्शन और हथियारों के मेंटेनेंस के लिए एक एम ओ यू भी साइन हो चुका है। मिस्र ने भारत में बने तेजस फाइटर जेट खरीदने में भी दिलचस्पी दिखाई है। भारत को मिस्र ने बारहवें डिफेंस एक्सपो में भी इनवाइट किया था। अब हम बात करेंगे republic day parade का चीफ गेस्ट कैसे चुना जाता है और चीफ गेस्ट को लेके प्रोटोकॉल क्या रहता है। गणतंत्र दिवस पर चीफ गेस्ट चुनने की प्रक्रिया रिपब्लिक डे से छह महीने पहले ही शुरू की जाती है। विदेश मंत्रालय के बड़े अधिकारी अलग अलग नामों पर चर्चा करते हैं। इस दौरान कई पहलुओं को ध्यान में रखा जाता है, मसलन जिस देश का चीफ गेस्ट होगा उससे भारत के रिश्ते कैसे हैं। इसके बाद पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, कॉमर्शियल, सैन्य सहयोग और अन्य विषयों पर चर्चा होती है। जब किसी देश को लेकर मीटिंग में शामिल सभी विशेषज्ञ सहमत हो जाते हैं तो उस देश का नाम प्रधानमंत्री को भेजा जाता है। प्रधानमंत्री अपने सलाहकारों के साथ राय मशवरा करने के बाद फाइल आगे राष्ट्रपति भवन में भेजते हैं। राष्ट्रपति भवन से ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद तय मेहमान का शेड्यूल पूरी सावधानी के साथ उस देश में अपॉइंट इंडियन एम्बेसडर पता करते हैं। सब सही होने पर विदेशी मंत्रालय का टेरिटोरियल डिवीजन तय हुए चीफ गेस्ट के साथ बातचीत शुरू करता है। दूसरी ओर से सहमति मिलने के बाद चीफ गेस्ट के नाम पर फाइनल मुहर लगती है। इसके बाद प्रोटोकॉल अधिकारी minute to minute schedule programme पूरी सिक्योरिटी के साथ जिम्मेदार ऑफिसर्स के साथ शेयर करते हैं। अब हम बात करेंगे कि चीफ गेस्ट का प्रोटोकॉल क्या होता है। तो विदेशी मेहमान का स्वागत एयरपोर्ट पे पी एम करते हैं। चीफ गेस्ट को राष्ट्रपति भवन में विजिट के लिए ले जाया जाता है। यहाँ भारतीय सेना अपने गार्ड ऑफ ऑनर्स और इक्कीस तोपों की सलामी देती है। इस दौरान मेहमान के साथ प्रेसिडेंट गार्ड मौजूद रहते हैं, जो उनके चारों ओर सुरक्षा घेरा बनाए हुए होते हैं। राष्ट्रपति भवन में चीफ गेस्ट के स्वागत के लिए प्रधानमंत्री के साथ अन्य केंद्रीय मंत्री और दिल्ली के गवर्नर भी मौजूद रहते हैं। चीफ गेस्ट राष्ट्रपति भवन से राजघाट भी पहुंचते हैं। वहां वो महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देते हैं। इसके बाद प्रधानमंत्री के साथ लंच होता है। छब्बीस january को परेड वाले दिन दस हजार से ज्यादा सुरक्षाकर्मी चीफ गेस्ट की सुरक्षा में तैनात होते हैं। मल्टी लेयर्ड सिक्योरिटी के बीच रेड कारपेट से होते हुए चीफ गेस्ट मुख्य मंच पर पहुंचते हैं। ये मंच बुलेट प्रूफ कांच से कवर होता है। इस दौरान उनके साथ राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री मौजूद रहते हैं। परेड में तीनों सेनाएं चीफ गेस्ट को सलामी भी देती हैं। अब हम बात करेंगे कि republic day parade में सबसे ज्यादा किस देश के चीफ गेस्ट रहे हैं। तो रिपब्लिक डे आयोजन की शुरुआत छब्बीस january उन्नीस सौ पचास को हुई थी। पहला समारोह जो है इरविन स्टेडियम में मनाया गया था। इसमें इंडोनेशिया के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर सुकर्णो को चीफ गेस्ट बनाया गया था। नेहरू और सुकर्णो बेहद करीबी माने जाते थे। दोनों ने एशिया और अफ्रीकी देशों की आज़ादी को लेकर आवाज़ उठाई थी। उन्नीस सौ पचपन में राजपथ पर पहली बार गणतंत्र दिवस परेड हुई। इस समारोह में पाकिस्तान के गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए थे।
इसके दस साल बाद पाकिस्तान के एग्रीकल्चर मिनिस्टर नाइनटीन सिक्सटी फाइव में शामिल हुए और इसके तुरंत बाद ही दोनों देशों में लड़ाई हो गई। तब से लेके आज तक पाकिस्तान के किसी भी नेता को republic day parade का चीफ गेस्ट नहीं बनाया गया है। republic day parade में सबसे ज़्यादा पांच बार फ्रांस और ब्रिटेन के लीडर शामिल हुए हैं। भूटान के राजा चार बार परेड में चीफ गेस्ट रहे हैं। नाइनटीन फिफ्टी एट में चीनी आर्मी के मार्शल ये जियान यिंग भी republic day में शामिल हो चुके हैं। अब तक कुल सतहत्तर विदेशी मेहमानों ने republic day की शोभा बढ़ाई है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.